Hello friend, Priya spicy kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे Rava cocoa barfi. Delicious sweet सा रेसिपी है, बहुत ही अच्छी बनती है, खाने में बहुत ही टेस्टी है। चलिए अभी शुरू करते हैं रेसिपी। वो मैं इधर गैस में पैन चढ़ा दी हूँ, उसमें हम डालेंगे वन टीस्पून देसी घी। घी ज़्यादा नहीं लगेगा, बस वन टीस्पून ही चलेगा। उसको हम थोड़ा सा मेल्ट कर लेंगे और उसमें हम डालेंगे एक चौथाई कप सूजी। बारीक वाला सूजी होगा तो अच्छी रहेगी, तो थोड़ा सा मोटी दाना होगा भी चलेगा, लेकिन थोड़ा बारीक वाला होने से Barfi हमारा बहुत ही अच्छी बनती है। उसको हम डाल देते हैं और थोड़ा सा हम फ्राई करेंगे। देखिए हल्का सा हमको फ्राई करना है और गैस का फ्लेम लो रखिए और उसी से हम तीन से चार मिनट के लिए उसको फ्राई करेंगे। कलर हमारा चेंज नहीं होना चाहिए, बस हल्का सा हम फ्राई कर लेंगे, कच्चापन निकल जाएगी। ये हमारा फ्राई हो गई है। उसमें हम डालेंगे एक कप दूध। दूध को ऐड करेंगे और उस सूजी के साथ और अच्छे से उसको हम मिक्स कर लेंगे। और सूजी के साथ दूध को अच्छे से मिक्स करना है, उसको अंदर गुठली नहीं रहना चाहिए, अच्छी तरह से हमारा मिक्स होना चाहिए। तो उसको दूध को डाल के उसमें हम डाल देंगे चीनी। चीनी इधर मैं चार से पाँच चम्मच बड़ी चम्मच चीनी ली हूँ, उसको भी मिक्स कर लेते हैं। चीनी हमारा मेल्ट होना चाहिए। दो से तीन मिनट के लिए उसको हम पकाएंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे, हाई नहीं रखना है, लो रख के और उसको हम मिक्स करते जाएंगे। गैस को फ्लेम हाई मत रखिए, नहीं तो फटाफट ये हमारा जो सूजी फूल जाएगी और दूध ये हो जाएगी, तो गुठली बनने का बहुत ही ज़्यादा चांस है, इसलिए गैस का फ्लेम लो रखिए और लो फ्लेम में ही उसको पकाइए। दो से तीन मिनट के लिए उसको अच्छी तरह से पकाना है। ये देखिए ये हमारा सूजी जो बहुत ही स्मूथ बना है और गुठली एकदम नहीं रहा है। ये देखिए ये मैं Cocoa powder ली हूँ दो दो चम्मच, उसमें हम दूध ऐड कर लेंगे और उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब आप Cocoa powder के बदले आप डार्क chocolate भी ऐड कर सकते हैं, उसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छी रहेगी। और डाल देते हैं और उसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर देते हैं। ये देखिए उसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और एक से दो मिनट लगेगी, ज़्यादा टाइम नहीं लगती है पकने में। और उसको ज़्यादा डार्क बनाना है तो और थोड़ा Cocoa powder आप ऐड कर सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल मैं तो दो चम्मच ही यूज़ किया हूँ। उसमें हम थोड़ा सा देसी घी भी ऐड कर लेंगे और उसको अच्छी तरह से पका लेंगे। ये देखिए ये हमारा पैन को छोड़ दिया है, ऑलमोस्ट ये हमारा रेडी हो गई है। तो अभी हम उसको प्लेट में निकाल देते हैं।
ये मैं एक प्लेट ली हूँ, उसमें थोड़ा सा घी मैं ग्रीस हूँ, उसके अंदर हम डाल देते हैं। आपके पास केक का टिन होगा तो उसमें आप सेट कर सकते हैं, चार कोना वाला Barfi का सेट होगा तो उसमें आप सेट कर सकते हैं। फ़िलहाल मेरे पास नहीं है, इसलिए मैं प्लेट में इस तरह से हाथ से ही उसको शेप दे दूँगी। ये देखिए, ये मैं हाथ से ही शेप कर दे रही हूँ इस तरह से। ये देखिए, ये मैं शेप दे दी हूँ। और आपके पास टीन होगा तो उसमें आप सेट कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी रहेगी, तो फटाफट हो भी जाएगी। ये मैं हाथ से सेट कर दी हूँ और दस मिनट के लिए उसको ठंडा होने के लिए हम छोड़ देंगे और ठंडा होने के बाद हम उसको कट करें। और फिलहाल अभी सेट कर रही हूँ, हम अच्छी तरह से उसको सेट कर दी हूँ और उसको हम रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। जब ठंडा हो जाएगी तो हम उसको कट करेंगे। हमारा ठंडा हो गई है, दस से पंद्रह मिनट हो गई है, काफ़ी ठंडा भी हो गई है, तो उसको हम कट करेंगे। साइड का जो एक्स्ट्रा पार्ट है हम उसको निकाल देते हैं और उसको हम एक Barfi का सेट देंगे। ये देखिए, Barfi का सेप देंगे अभी। और अभी अभी तीन लेयर में मैं कट कर दे रही हूँ। इस तरह से आप तीन लेयर में कट कर दीजिए और उसके बाद हम पीस कट करेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगेगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा अगली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। ये देखिए, ये मैं पीस कट कर दी हूँ, कितनी अच्छी Barfi बन के हमारा तैयार हो गई है फटाफट। इस तरह से आप Barfi बना के बच्चे लोग को भी खिला सकते हैं, बहुत ही पसंद करते हैं। उसमें रवा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये देखिए, ये हमारा बहुत ही अच्छी मिठाई बन के तैयार हो गई इतनी कम टाइम में। उसमें हम थोड़ा सा टूटी फूटी भी डेकोरेशन कर देंगे। आपके पास काजू होगा, किशमिश, बादाम, पिस्ता, जो भी आपका मर्जी आप डेकोरेट कर सकते हैं। फ़िलहाल मेरे पास ये वही है। तो ये देखिए, ये हमारा बहुत ही अच्छी लग रही है, बहुत ही डिलीशियस स्वीट सा रेसिपी घर में तैयार।